developmental biology से CSIR exam में 30 मार्क्स से ज़्यादा के क्वेश्चन आते हैं। ये इस, एक स्कोरिंग यूनिट है और इस यूनिट से बी और सी दोनों ही सेक्शन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो से मैं इस यूनिट को कवर करूंगी, साथ ही CSIR के प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं जो इस टॉपिक से आए हैं उन्हें भी सॉल्व करेंगे। तो स्वागत है आप सबका BioAD चैनल में। आइए शुरू करते हैं developmental biology. तो पहले हम ये समझते हैं कि डेवलपमेंट क्या है, इसमें कौन-कौन सी स्टेजेस आती हैं, जिसके बाद ही हम आगे समझ सकेंगे कि कहाँ पर किस स्टेज में किस तरीके का जो जीन है वो काम कर रहा है या किस तरीके से फिनोटाइप्स वगैरह चेंज हो रहे हैं और जिससे रिलेटेड क्वेश्चन CSIR में पूछे जाते हैं। डेवलपमेंट animal और प्लांट दोनों में होता है, पर यहाँ पर हम animal डेवलपमेंट के बारे में देखेंगे। डेवलपमेंट का मतलब होता है लगातार विकास होना, यानी कि लगातार होने वाला विकास जो है वो डेवलपमेंट है। डेवलपमेंट के प्रोसेस में एक सिंगल सेल से एक कॉम्प्लेक्स यानी कि बहुत ही जटिल बहुकोशिकीय जीव का निर्माण होता है। इस प्रोसेस के अंदर जो सेल होता है उनका नंबर बढ़ते हैं, यानी कि एक सेल से हज़ारों सेल्स बनती हैं। सेल का डिफ्रेंशिएशन होता है, मतलब एक तरीके की सेल अलग-अलग तरीकों में डिवाइड होती है। पैटर्न का फॉर्मेशन होता है और साथ में मॉर्फोजेनेसिस होती है। इसके साथ-साथ उसके अंदर ग्रोथ होती है। इन सारे टर्म को हम आगे डिटेल से समझेंगे। animal, फंजाई और प्लांट्स कोई भी हो, इनमें एग से एडल्ट बनने का बस एक तरीका है, एम्ब्रियो का बनाना और उसका धीरे-धीरे विकास होना कि वो एडल्ट में डेवलप हो जाए। एम्ब्रियो वो स्ट्रक्चर है जिसमें जीनोटाइप फिनोटाइप के अंदर ट्रांसलेट होते हैं, मतलब कि किस तरीके के उसके अंदर जीन है और किस तरीके के लक्षण उसमें दिखेंगे। ये जीन माता-पिता से आते हैं और वो एडल्ट के अंदर एक्सप्रेस होते हैं। किसी भी तरीके का animal हो, चाहे वो केचुआ, चील, दीमक या बीगल हो, इसके अंदर, इनके अंदर जो डेवलपमेंट की प्रोसेस होती है वो सेम होती है, यानी कि पहले फर्टिलाइजेशन होगा, उसके बाद क्लीवेज, फिर गैस्ट्रुलेशन, उसके बाद ऑर्गेनोजेनेसिस, फिर बर्थ, बर्थ के बाद मेटामॉर्फोसिस और गैमेटोजेनेसिस। ये प्रोसेस सारी ही animals में लगभग लगभग एक जैसी होती है। अब फर्टिलाइजेशन से लेकर के जो बर्थ है, यानी कि फर्टिलाइजेशन, क्लीवेज, गैस्ट्रुलेशन, ऑर्गेनोजेनेसिस और बर्थ, इसकी प्रोसेस को एम्ब्रियोजेनेसिस कहा जाता है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो animal का ग्रुप है उनके अंदर बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी यानी कि भिन्नता पाई जाती है, बट अगर हम डेवलपमेंट वाले पोर्शन में देखेंगे जहाँ पर जीव बनता है तो सारे ही जानवरों में या animals के अंदर वो प्रोसेस एक जैसे होती है, लगभग कॉमन तरीके के जो प्रोसेस होती है वही होती है।
एक सिंगल सेल से लेकर के एक इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के डेवलपमेंट के अंदर कितनी स्टेजेस आती हैं हम वो समझते हैं, और उनके उन स्टेजेस के अंदर क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं सेल्स के अंदर, वो किस तरीके से एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं, किस तरीके में उनमें सिग्नलिंग हो रही है, किस तरीके से उनके अंदर जो इनहेरिटेड जीन्स है यानी कि जो उनके माता-पिता से आया हुआ है वो किस तरीके से काम कर रहा है, ये सब कुछ हम समझेंगे। और ये यहाँ पर आप देख सकते हो ये स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट है, यानी कि पहले फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन के बाद उन जो सेल्स बनेगी उनका क्लीवेज होगा, क्लीवेज के बाद गैस्ट्रुलेशन, उसके बाद ऑर्गेनोजेनेसिस, फिर बर्थ, फिर मेटामॉर्फोसिस और फाइनली गैमेटोजेनेसिस, और गैमेटोजेनेसिस के बाद वापस से फर्टिलाइजेशन स्टार्ट होगा और वाप-, ये साइकिल वापस से इसी तरीके से शुरू हो जाएगी। पहले हम समझते हैं कि फर्टिलाइजेशन क्या होता है। फर्टिलाइजेशन के अंदर दो सेक्स सेल्स यानी कि स्पर्म और ये एग सेल, ये दोनों पार्टिसिपेट करते हैं। फर्टिलाइजेशन में मैच्योर सेक्स सेल्स यानी कि स्पर्म और एग आपस में फ्यूज होते हैं। स्पर्म एंड एग्स को गैमेट्स भी कहा जाता है। गैमेट सेल्स के फ्यूजन होने से एग सेल्स स्टिमुलेट होती है डेवलपमेंट करने के लिए और एक नया इंडिविजुअल बनाने के लिए। गैमेट सेल के फ्यूज होने के से जो एग सेल्स है वो स्टिमुलेट होती है, उसके अंदर कई तरीके की केमिकल सिग्नलिंग होती है जो डेवलपमेंट करने और नया इंडिविजुअल बनाने के लिए ज़रूरी होता है। पहले तो सेल्स आपस में फ्यूज़ होती हैं, जैसे ही सेल्स फ्यूज़ होती हैं एक सेल के अंदर स्पर्म सेल का न्यूक्लियस चला जाता है। अब इन दोनों सेल्स के न्यूक्लियस आपस में फ्यूज़ होंगे और उसके बाद एम्ब्रियो बनेगा। इन दो न्यूक्लियस के फ्यूज़ होने से इनका जो हाफ ऑफ जीनोम एम्ब्रियो में जाएगा, तो इस एम्ब्रियो के अंदर स्पर्म सेल्स और एग सेल्स का हाफ ऑफ जीनोम जाता है। तो पहले फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन, अ, आप तो पहले फर्टिलाइजेशन होगा गैमेटिक सेल्स का, गैमेटिक सेल्स के फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बनेगा जिसके अंदर दोनों न्यूक्लियस जाएंगे, नहीं कि एक न्यूक्लियस स्पर्म का एक न्यूक्लियस एग का, जो आगे डेवलपमेंट होगा, सिग्नलिंग्स वगैरह होंगी और इससे एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होगा। इस एम्ब्रियो में भी आगे जाकर के कई प्रोसेस होंगी और उसके बाद फीटस का डेवलपमेंट होगा। तो एम्ब्रियो के अंदर जो जीन्स होते हैं वो एम्ब्रियो को सिग्नल देते रहते हैं जो कि उसे अपने माता-पिता के तरीके से ही डेवलप होना है। फर्टिलाइजेशन के तुरंत बाद ही जाइगोट में क्लीवेज शुरू हो जाता है। क्लीवेज के अंदर बहुत ही जल्दी जल्दी सेल्स का माइटोटिक डिवीजन होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक सिंगल सेल है, इस सेल में माइटोटिक डिवीजन होगा तो सेल क्या हो गई, दो सेल्स में डिवाइड हुई, फिर ये दो सेल में वापस माइटोटिक डिवीजन हुआ और ये चार, अ, सेल्स में डिवाइड हो गई। इसी तरीके से लगातार जो माइटोटिक डिवीजन है वो होता रहता है।
तो क्लीवेज के समय जाइगोट में जो ये जल्दी जल्दी डिवीजन हो रहा है, इसमें जाइगोट से साइटोप्लाज्म में कई छोटी छोटी सेल्स बन जाती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये किस तरीके से छोटी छोटी सेल्स बनी हुई हैं। इन सेल्स को ब्लास्टोमियर्स कहते हैं। क्लीवेज के खत्म होने के बाद ही ब्लास्टोमियर एक खोखला गोला बना लेती हैं, जिसे हम ब्लास्टुला कहते हैं। और इस ब्लास्टुला यानी कि ये जो सेल्स होती है वो किनारे चली जाती हैं और यहाँ पर एक खाली जगह छोड़ देती हैं, जिसको ब्लास्टोसील कहते हैं। क्लीवेज भी कई तरीके से होता है जो animal स्पीसीज के हिसाब से बदलता रहता है। यानी कि जैसे ड्रोसोफिला में अलग तरीके का क्लीवेज होगा, जो फ्रॉग होगा उसके अंदर अलग तरीके का क्लीवेज होगा। तो इस तरीके से जैसे जैसे animal का ग्रुप बदलता जाएगा, क्लीवेज के जो तरीके हैं वो बदलते जाएंगे। ब्लास्टुला जो है इसके अंदर जो सेल्स का ग्रुप होता है और एक बार के क्लीवेज में लगभग सौ तक सेल्स बन जाती हैं। क्लीवेज के बाद जैसे ही ब्लास्टुला बना, ब्लास्टुला के अंदर ब्लास्टोसील्स बन गए, उसके बाद जो प्रोसेस स्टार्ट होती है उसको गैस्ट्रुलेशन कहते हैं। एक टाइम के बाद जो माइटोटिक डिवीजन होता है, जो अभी तक हो रहा था जिसकी वजह से ब्लास्टुला बना, वो धीरे धीरे होने लगता है। मतलब पहले बहुत फास्ट हो रहा था, अब वो धीरे धीरे होगा, जिसके बाद ब्लास्टोमियर एक दूसरे के हिसाब से अपनी जगह बनने बदलने लगेंगी। यानी कि ब्लास्टोमियर सेल के इस रीअरेंजमेंट को ही गैस्ट्रुलेशन कहते हैं। और जिस एम्ब्रियो का वो स्टेज जहां पर इसके अंदर गैस्ट्रुलेशन हो रहा होता है, उस टाइम पे उस एम्ब्रियो को गैस्ट्रुला कहा जाता है। गैस्ट्रुलेशन का रिजल्ट यही है, CSIR में भी कई बार पूछा जाता है कि गैस्ट्रुलेशन होने के बाद एम्ब्रियो में तीन जर्म लेयर बन जाती हैं, जिनको इंडोडर्म, एक्टोडर्म और मीजोडर्म कहते हैं। ये तीनों लेयर आपस में इंटरेक्ट होती रहती हैं या कहें कि वो बातचीत करती रहती हैं और अपनी अपनी पोजीशन के हिसाब से ऑर्गन्स या टिश्यूज बनाना स्टार्ट कर देती हैं। यानी कि जो एक्टोडर्म सेल्स होगी वो बाहर की तरफ जा कर के रहने लगेगी, मीजोडर्म सेल्स होंगी वो बीच में आएंगी आपस में इंटरेक्ट करके, और इंडोडर्म सेल्स हैं वो अंदर वाले पोर्शन में मिलेगी। ये एक्टोडर्म दूसरे तरीके का ऑर्गन बनाएगी, मीजोडर्म दूसरे तरीके का ऑर्गन बनाएगी और इंडोडर्म दूसरे तरीके का ऑर्गन बनाएगी। एक बार जब जर्म लेयर्स डेवलप हो जाए या स्टेबल हो जाए, स्थापित हो जाए, यानी अपनी अपनी जगह पहुंच जाती हैं, तो ये कोशिकाएं या सेल्स एक दूसरे के साथ सिग्नलिंग करके या बात करके ऑर्गन्स और टिश्यूज बनाती हैं। इसी प्रोसेस को हम ऑर्गेनोजेनेसिस कहते हैं। जर्म लेयर के बीच जो हमने पीछे देखा गैस्ट्रुला हो रहा है, जहाँ पे गैस्ट्रुलेशन हो रहा है जिसमें जर्म लेयर्स डेवलप होती हैं, तो जर्म लेयर्स के बीच केमिकल सिग्नल्स होता है जो उसके बाद स्पेसिफिक साइट पर स्पेसिफिक ऑर्गन बनते हैं। मतलब जिस जगह पर जिस ऑर्गन को बनना चाहिए वो उसी जगह पर बनेगा। कुछ सेल्स तो जहाँ बनती हैं उस जगह से चलकर दूसरी जगह जो उनकी फाइनल लोकेशन होती है वहाँ जाती हैं, क्योंकि सेल्स के बीच सिग्नलिंग होती है इस तरीके से कि उन्हें पता होता है कि मुझे यहाँ पर एक्सप्रेस ना हो करके या मुझे यहाँ पर डेवलप ना हो करके किसी दूसरी लोकेशन में जा करके डेवलप होना है। ये सेल्स जो एक जगह से दूसरी जगह जा रही हैं, इनमें ब्लड सेल्स की प्रिकर्सर, यानी कि ऐसी सेल्स जो आगे चल करके अलग अलग तरीके की ब्लड सेल्स बनाएंगी, लिम्फ सेल्स का प्रिकर्सर, पिगमेंट सेल्स और गैमेट्स यानी कि स्पर्म और एग सेल्स भी शामिल होती हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, पहले ये जो है लेस डेवलप ऑर्गन है यहाँ पर, इसके बाद थोड़ा सा और ज़्यादा इसमें डेवलपमेंट हुआ है, फिर इस तरीके से फीटस हो डेवलप होता है और फीटस जैसे ही डेवलपमेंट कंप्लीट होता है या फीटस तक पूरा विकास हो जाता है, उसके बाद होता है जन्म यानी कि बर्थ। तो जैसे ही ऑर्गेनोजेनेसिस कंप्लीट होगा उसके बाद बर्थ होगा और बर्थ के बाद मेटामॉर्फोसिस स्टार्ट हो जाता है। तो ये अलग-अलग animals में अलग-अलग तरीके का मेटामॉर्फोसिस होता है, किसी में लंबा मेटामॉर्फोसिस चलता है और किसी में बहुत ही छोटी स्टेज होती है। अब हम समझते हैं कि मेटामॉर्फोसिस क्या है। कई स्पीसीज में जब ऑर्गेनिज्म जो एग के जरिए पैदा हो या दुनिया में सीधे आए, वो सेक्सुअली मैच्योर नहीं होता। एडल्ट को सेक्सुअली एक्टिव होने के लिए मेटो, मेटामॉर्फोसिस प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। कई जानवरों में यंग ऑर्गेनिज्म को हम लार्वा कहते हैं, यानी कि वो जो पैदा हुआ है उसको लार्वा कहा जाता है। ये लार्वा से एडल्ट काफ़ी अलग दिखते हैं, मतलब जो उसका एडल्ट होता है वो एकदम अलग दिखता है। जैसे आप फ्रॉग या मेढक में देख सकते हो कि जो उसका लार्वा के स्ट्रक्चर है जब वो पैदा हुआ है तो एकदम डिफरेंट है, और मैच्योर जो फ्रॉग है वो एकदम डिफरेंट है स्ट्रक्चर के अंदर। कई स्पीसीज में लार्वा वह स्टेज है जो सबसे लंबे समय तक रहता है और इस स्टेज का उपयोग वो भोजन या फूड प्राप्त करने के लिए या स्पीसीज के डिस्पर्सल यानी कि स्पीसीज एक जगह से दूसरी जगह फैल जाए काफ़ी के लिए यूज़ करते हैं। मच्छर के लार्वा जिस पानी में है, अगर वो पानी बहा दिया जाए तो एक जगह जो पहले इकट्ठे थे उसकी जगह वो अब कई जगहों में मिल जाएंगे। तो ये हो गया स्पीसीज का डिस्पर्सल। तो ऐसी स्पीसीज में एडल्ट एक छोटी स्टेज होती है जिनका एकमात्र उद्देश्य होता है रिप्रोडक्शन करना।
एग्जाम्पल के लिए हम समझते हैं सिल्क वॉर्म के जो मॉथ होते हैं, जिन्हें रेशम कीट पतंगे भी कहते हैं, उनके एडल्ट्स के मुंह नहीं होते, मन, मतलब जो उनका एडल्ट होता है उसके अंदर मुंह नहीं होता और वो भोजन नहीं कर सकते, इसलिए वो अपने लार्वा को पर्याप्त खाना चाहिए, मतलब इसलिए लार्वा को पर्याप्त खाना चाहिए ताकि एडल्ट के पास जिंदा रहने और मेटिंग करने यानी रिप्रोडक्शन करने के लिए एनर्जी रहे। वास्तव में अधिकांश फीमेल मॉथ जैसे ही प्यूपा से बाहर निकलती हैं, मेटिंग करती हैं और केवल एक बार उड़ती हैं और अपने अंडे देने के लिए, उसके बाद वो मर जाती हैं। मतलब वो एक बार प्यूपा से बाहर निकली, उसने मेटिंग करी और उसके बाद वो उड़ेगी और ख़त्म। तो लार्वा स्टेज से इस तरीके से जो मैच्योर एडल्ट बन रहा है, इस प्रोसेस को मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। यहाँ पर भी अलग-अलग तरीके के जीन्स, अलग तरीके के केमिकल्स जो होते हैं लार्वा वगैरह के अंदर, वो सब कुछ पार्टिसिपेट करते हैं। फिर आती है गैमेटोजेनेसिस स्टेज। गैमेटोजेनेसिस मतलब कई स्पीसीज में कुछ सेल्स अलग रहती हैं, वो एम्ब्रियो के डेवलपमेंट में भाग नहीं लेती। ये जैसे शुरू में हमने देखा फर्टिलाइजेशन हुआ स्पर्म और एग सेल का, तो उससे एक पूरे एडल्ट बनने की प्रोसेस स्टार्ट हो गई। तो जो उसके अंदर सेल्स धीरे धीरे डेवलप होंगी वो सारी सेल्स एडल्ट बनने की प्रोसेस में भाग लेंगी, बट कुछ रिप्रोडक्टिव सेल्स होंगी वो अपने आप को अलग रखती हैं। जो एम्ब्रियो के डेवलपमेंट में भाग नहीं लेती हैं ये सेल्स गैमेट्स की प्रिकर्सर होती हैं। गैमेट्स यानी स्पर्म सेल्स और एग सेल्स। इन सेल्स को हम जर्म सेल्स भी कहते हैं और ये रिप्रोडक्टिव फंक्शन करने के लिए बॉडी में अलग रखी जाती हैं। बाकी बची हुई बॉडी की सेल्स को हम सोमैटिक सेल्स कहते हैं। सोमैटिक सेल्स जो इंडिविजुअल यानी कि किसी इंसान की बॉडी या जानवर की बॉडी बनाती हैं, और जर्म सेल्स जो एक नई जनरेशन बनाने में योगदान करती हैं। सोमैटिक सेल्स क्या होती हैं? वो सेल्स होती हैं जो इंडिविजुअल या animals जो जानवर है उसके पूरे शरीर को बनाने में काम करती हैं, और जर्म सेल्स क्या होती हैं? एक नई जनरेशन बनाने में अपना योगदान करती हैं। तो इस सोमैटिक सेल और जर्म सेल्स का जो सेपरेशन होता है ये पहला डिफ्रेंशिएशन यानी विभेदन है जो animal के डेवलपमेंट में होता है। जर्म सेल्स गोनैड में चली जाती हैं जहां वो गैमेट्स में डिफ्रेंशिएट होती है। के डेवलपमेंट को गैमेटोजेनेसिस कहते हैं। ये जब तक पूरा नहीं होता जब तक ऑर्गेनिज्म मैच्योर नहीं हो जाते। मैच्योरिटी के समय पर गैमेट्स फ्री होकर फर्टिलाइजेशन में भाग लेते हैं और देख सकते हैं स्पर्म सेल्स है जिसको मेल गैमेट्स कहते हैं और oocytes हैं जिन्हें हम फीमेल गैमेट्स कहते हैं। मैच्योरिटी के समय पर गैमेट्स फ्री होकर फर्टिलाइजेशन में भाग लेते हैं और एक नया एम्ब्रियो वापस से बनना शुरू हो जाता है।
फिर फर्टिलाइजेशन शुरू होगा, फिर वापस से वो सारी प्रोसेस स्टार्ट होगी, यानी कि क्लीवेज, गैस्ट्रुलेशन, ऑर्गेनोजेनेसिस, फिर वापस से बर्थ, और ये साइकिल ऐसे ही चलती रहती है। तो एडल्ट ऑर्गेनिज्म अंततः बुढ़ापा आता है और मर जाता है। उसके मरने के बाद उसकी बॉडी सड़ जाती है, जिससे न्यूट्रिएंट्स निकलता है और वो वापस से एम्ब्रियोजेनेसिस में काम आता है। इस प्रकार जीवन के चक्र का जो है वो रिसाइकल यानी कि नवीनीकरण होता रहता है। तो यहाँ तक आप समझ, आप लोग समझ गए कि डेवलपमेंट में क्या-क्या स्टेजेस हैं। आगे आने वाले वीडियोस में हम इन्हीं स्टेजेस के बारे में CSIR के क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग जो इम्पोर्टेंट है उनको देखेंगे, और ताकि जो क्वेश्चंस को सॉल्व करने में काफ़ी आसानी हो सके और आप अच्छा स्कोर कर सको। यहाँ तक देखने के लिए thank you so much. Please subscribe, like and share. Thank you.